हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम Dr Debashish Chanda है। मैं एक joint replacement as well as joint preservation surgeon हूँ। आज का जो ये टॉपिक है वो है shoulder से related frozen shoulder. Frozen shoulder बहुत लोगों ने सुना होगा, बहुत ही कॉमन टर्म है। क्या है frozen shoulder, उसके बारे में मैं थोड़ा सा डिस्क्राइब करने। बहुत सारे मिथ्स भी हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी हैं shoulder से रिलेटेड और frozen shoulder से रिलेटेड। देखते हैं उनमें क्या होता है। सबसे पहले एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, मैं ये चीज़ हर जगह जाके हर डॉक्टर के पास, हर फिजियोथेरेपिस्ट के पास बोलता हूँ कि please do not use this term frozen shoulder, क्योंकि frozen shoulder जो है वो ज़रूरी नहीं है कि आ, कोई एक डिजीज़ हो। बहुत समय ये एक किसी कारण से हमें कोई एक प्रॉब्लम हो रही है, उसका एंड पॉइंट रिजल्ट हो। Frozen shoulder को अगर मैं लेमैन टर्म में समझाऊँ तो फ्रोजन मतलब कि जमा हुआ कंधा जो कि मूव नहीं कर रहा है, आपकी मूवमेंट बिल्कुल नहीं हो पा रही है, अगर आप मूव करने की कोशिश कर रहे हैं तो वो पेनफुल हो रही है। बट यूजुअली ये एक तरह से हमें एंड पॉइंट मिलता है, इसका कारण क्यों हुआ है वो डिफरेंट होता है, बहुत सारी डिफरेंट चीज़ों के कारण। Now confusion क्या है, जब भी हम किसी डॉक्टर के पास जाते हैं और कंधे की पेन बोलते हैं और वो हाथ को चलाने के लिए बोलते हैं, हमारे मूवमेंट में पेन होता है, तो डायग्नोसिस दे देते हैं frozen shoulder हुआ है जी। Frozen shoulder क्यों हुआ है उसका कारण कोई नहीं ढूंढना चाहता, क्योंकि क्यों से ही treatment होता है और क्यों से ही वो ठीक होने वाला है। Now frozen shoulder जैसे ही डायग्नोसिस होता है, वो पेशेंट डायबिटिक हो या उसको थायराइड या कोई मेडिकल condition एसोसिएटेड हो, तो बहुत समय देखा गया है कि frozen shoulder अपने आप हुआ होता है उनमें। सो हर पेशेंट को कैटेगराइज करने से पहले हमें ये डिसाइड करना है कि वो प्रॉब्लम किस लिए हुई है। सबसे पहला कारण frozen shoulder का जो कारण है वो shoulder के अंदर किसी इंजरी से ट्रिगर किया हुआ। Shoulder की इंजरीज कैसी हो सकती है मैं समझाने के लिए समझाता हूँ। दो कैटेगरी में, आइदर ट्रिवियल इंजरी, ट्रिवियल मतलब कि इतनी छोटी इंजरी जो आपको बिल्कुल ना पता चले, एंड कोई मेजर इंजरी। ठीक है, ट्रिवियल इंजरीज कैसे हो सकती है, जैसे मैं घर पे स्लिप हुआ और मैंने अपने हाथ से shoulder के जॉइंट से अपने हैंडल को पकड़ा, दरवाजे के हैंडल को, और अपने आप को गिराने से बचा दिया। या मैंने कोई सामान ओवरहेड बिन से निकाला, ऊपर से निकाल रहा हूँ और उसमें अचानक से निकालते हुए झटका लगा, या मैं shoulder के ऊपर लेट गया, सारा रात उसी के ऊपर लेटा हुआ गया, इधर इस पोजीशन में या कंधे के ऊपर डायरेक्टली, और मूवमेंट बिल्कुल भी नहीं, या मैं किसी चीज़ के साथ जाके टकरा गया जिसमें shoulder की इंजरी हो गई। तो इन केसेस में क्या होता है कि shoulder में ligament में या मसल में या अंदर कार्टिलेज में इंजरी होती है जो एकदम माइनर होती है, क्योंकि हम कंटिन्यूसली मूवमेंट उसके बाद कर रहे होते हैं तो धीरे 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 जाके वो एक दो महीने में जाके प्रेसिपिटेट करती है। मेनी ए टाइम ये frozen shoulder का जो प्रायर इंजरी होता है एक दो तीन महीने पुराना होता है, तब हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। जैसे इंजरी हुई और मैंने हाथ चलाया, मुझे लगा कि हाँ हाथ तो चल रहा है, सब कुछ ठीक है, बट हो सकता है मसल में एक पार्शियल टीयर हो।
जैसे सबसे कॉमनली frozen shoulder मिलता है रोटेटर कफ की सबसे इंपॉर्टेंट मसल सुप्रास्पाइनेटस के पार्शियल टीयर में मिलता है, छोटे मसल्स टीयर। अगर आपने उस समय रेस्ट नहीं लिया, आपने उस समय मेडिकेशन एक्सरसाइजेस नहीं की, उस समय हो सकता है कि आपका छोटा सा पार्शियल टीयर जो है मेजर टीयर में convert. Number two, labral tear. Cartilage के टीयर्स अंदर होते हैं जिसमें जो कि माइनर टीयर्स होते हैं, बहुत समय हील कर जाते हैं, बट इमीडिएटली आपको बहुत पेनफुल नहीं होता है। जैसे जैसे हमारी एक्टिविटी होती रहती है पेन पेन आता है और उसके बाद frozen shoulder डेवलप हो जाता है। तीसरी चीज़, जोड़ों के अंदर जो चिकनाई होती है वो अगर किसी कारण से कम होने लगे, जैसे कि ऑस्टियोआर्थराइटिस में होता है, वेयर एंड टेयर बढ़ जाता है और जोड़ों का लुब्रिकेशन कम होता है, जिसके कारण मूवमेंट्स कम होने लगती है और जॉइंट जो है स्टिफ हो जाते हैं। इसे frozen shoulder, इसके कारण अल्टीमेटली frozen shoulder डेवलप। देखिए तीन डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी है ट्रिवियल इंजरीज में, जिसमें कि रोटेटर कफ में इंजरी हुई थी या कार्टिलेज में लैब्रम में इंजरी हुई थी या कार्टिलेज में वेयर एंड टेयर स्टार्ट हुआ, तो अल्टीमेटली आपको जाके frozen shoulder मिला। तीनों का treatment आपके लिए डिफरेंट है, तो इसलिए बहुत ज़रूरी है डॉक्टर से जाके एक्यूरेट डायग्नोसिस कराना। अब मेजर इंजरीज के बाद भी कभी कभी frozen shoulder बनता है, जैसे आपको कोई पुराना फ्रैक्चर हुआ था, फ्रैक्चर के बाद रिहेबिलिटेशन बेटर नहीं हुआ, इसलिए कम्प्लीटली जोड़ा जो है जाम हो गया। सो, इसलिए हमें ये समझना है कि frozen shoulder का एग्जैक्ट रीज़न जानना ज़रूरी है, किस लिए हुआ है। एंड मैनी टाइम जैसे मैंने बताया डायबिटीज़ और थायराइड के पेशेंट्स में बिना किसी रीज़न से अगर उनका शुगर लेवल कंट्रोल नहीं है, थायराइड कंट्रोल नहीं है, तो उस समय भी ये frozen shoulder डेवलप हो सकता है। तो सबसे पहला काम है, अगर आपको frozen shoulder टाइप की प्रॉब्लम्स हो रही है जिसमें स्टिफ shoulder है, पेनफुल है, मूवमेंट करने में डिफिकल्टी हो रही है, तो उसका कारण ढूंढ कारण ढूंढने के लिए क्लिनिकल एग्जामिनेशन जरूरी है और बहुत समय एमआरआई की जरूरत। पेशेंट्स को लगता है कि एमआरआई कराने का क्या फायदा है, एक्सरे करा। अगर आपको कोई मेजर इंजरी नहीं है तो फ्रैक्चर तो मिलने वाला नहीं है। तो सबसे पहला इन्वेस्टिगेशन अगर अर्ली फेज में है तो मुझे लगता है एमआरआई होने वाला है या क्लिनिकल एग्जामिनेशन बाय डॉक्टर, जिसको वो कंफर्म करें एमआरआई के साथ। तो ये दो इन्वेस्टिगेशन करा के आप डॉक्टर को दिखाएं। treatment क्या होने वाला है डिपेंड्स ऑन कौन सी प्रॉब्लम है। अगर टीयर है, टीयर के हिसाब से हमें टीयर रिपेयर करने की ज़रूरत है। अगर हमें कार्टिलेज वेयर एंड टेयर हुआ है तो हमें कार्टिलेज के लिए कार्टिलेज के मेडिकेशंस, कार्टिलेज के जेल के injections and physical therapy help करने वाली है। ठीक है, अगर पार्शियल टीयर हुआ है और मैंने ये वाला treatment उनमें दे दिया है कि मेडिकेशंस दे रहा हूँ, एक्सरसाइज करा रहा हूँ, तो पार्शियल टीयर कंप्लीट टीयर में बदल जाएगा, जिसके बाद आपका हाथ कभी उठेगा नहीं और हमेशा नीचे रहेगा तो जाम हो जाएगा। तो इसलिए दोनों के treatment, तीनों के treatment अलग अलग है। इसके लिए सबसे ज़रूरी है डॉक्टर को दिखाएं और treatment कराएं। अगर आपको frozen shoulder से रिलेटेड कोई भी ऐसा डाउट है जो आपको पूछना है, आप मुझे इस नीचे दिए गए नंबर पर पूछ सकते हैं, अपने हमारे एक्सरे शेयर कर सकते हैं, अपना एक वॉइस नोट शेयर। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, ठीक लगी है और आपको लगता है कि इसको आगे दूसरे लोगों तक पहुंचाना है तो do like and share this video. और अगर आपको लगता है कि मुझे दिखाना है तो नीचे दिए गए नंबर के साथ मेरा अपॉइंटमेंट लेके मुझे दिखा सकते हैं। Thanks for watching this video.